खबर धर्मनगरी अयोध्या से है, जहाँ गुप्तार घाट से लेकर अयोध्या तक करीब 10 किलोमीटर की दूरी में जल्द ही हाईटेक क्रूज चलाया जाएगा। इस क्रूज को बनाने में करीब 9 करोड़ रुपए की लागत आने का अनुमान है। खास बात यह है कि क्रूज देश का पहला सोलर क्रूज होगा, जिसका नाम रामायण क्रूज रखा गया है। इस क्रूज को बनाने के लिए नाबार्ड ओशियन इलेक्ट्रीफाइड कंपनी को हायर किया गया है। केरल के कोच्चि की ये कंपनी अब अयोध्या में सरयू नदी के किनारे 25 मीटर लंबा 8 मीटर चौड़ा डबल डेकर क्रूज बनाएगी। ये क्रूज अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस होगा और अयोध्या के डीएम नीतीश कुमार का कहना है कि क्रूज में लगभग डेढ़ सौ लोगों की बैठने की व्यवस्था होगी। काफ़ी समय से क्रूज स्टेशन निर्माण के लिए भूमि की तलाश की जा रही थी और सरयू नदी से सटी भूमि का चयन कर लिया गया है। समय पंद्रह हजार स्क्वायर फीट भूमि पर निर्माण कार्य होगा और इसके बाद निर्मित क्रूज को नदी में उतारा जाएगा। सरयू नदी के किनारे गुप्तार घाट में स्थित विसर्जन घाट के पास की जमीन उपलब्ध कराई जा रही है, जिसमें क्रूज का निर्माण कार्य शुरू होगा। बता दें कि डीएम नीतीश कुमार सहित जिला प्रशासन के अन्य अधिकारियों की मौजूदगी में क्रूज निर्माण का स्थल का निरीक्षण किया गया है। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो सितंबर महीने में क्रूज का निर्माण शुरू हो जाएगा और मार्च 2023 के आखिरी सप्ताह तक इसका काम पूरा होने के साथ ही भगवान राम के प्रकाट्य उत्सव रामनवमी पर ही इस ग्रुप को लोकार्पण की योजना है।
मुख्यमंत्री जी की भी पहले से ये रही है कि इसमें चलाया जाए क्रूज। और यहाँ पे जो खासियत होगी, जो अलकनंदा क्रूज से बात हुई थी तो उन लोगों ने कहा था कि यहाँ कुछ स्पेशल किया जाएगा अयोध्या को दृष्टिगत रखते हुए, और यहाँ सोलर क्रूज चलाने की बात चल रही है। और निर्माण कार्य भी उनकी इच्छा है कि यहीं से यहीं किया जाए, निर्माण कार्य भी यहाँ किया जाए, तो ये भी बात चल रही है और जल्दी ही फाइनलाइज हो जाएगा ये। ये अभी अगर यहाँ जब स्टार्ट होता है तो उससे आठ आठ से नौ महीने।